पिछले मॉड्यूल में हमने बात की कि Social Entrepreneurship जो है वो कंपैरेटिवली एक नया फिनोमिना है, पिछले 40-50 साल में आ, ये आ, सामने आया और पॉपुलर हुआ, लेकिन इसका ओरिजिन बहुत पहले से ट्रेस किया जा सकता है। तो Entrepreneurship को थ्योराइज करने का क्रेडिट जो है वो जोसेफ शुम्पीटर नामी इकोनॉमिस्ट को जाता है। He was a German economist, historical economist जिनको हम कहते हैं। जोसेफ शुम्पीटर की अपनी बैकग्राउंड जो है as a rich person belonging to the royals और वो एलीट क्लास से ताल्लुक़ रखना बहुत इम्पोर्टेंट है इस आइडिया के हवाले से, क्योंकि being rich, being well off, being elite, आप बोल्ड और नए आइडियाज़ जो होते हैं उनको एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, उनके ऊपर बात कर सकते हैं, जिसको कोई और आदमी जो है जुर्रत नहीं करता सोचने या कहने की, वो बातें आप कर सकते हैं। तो Joseph Schumpeter specially when he was young, 1910, 11, 15, उस दौर में उसने जो काम किया इकोनॉमिक डेवलपमेंट के ऊपर, वो बेसिकली उसका काम आज हम Entrepreneurship के नाम से उसको हम जानते हैं और ट्रांसलेट करते हैं। Schumpeter as an economist believed कि जो एलिमेंट्स ऑफ प्रोडक्शन हैं वो तो हमेशा सेम रहते हैं, वही लैंड, लेबर, कैपिटल, लेकिन उसका जो एक डिफरेंट नए तरीके से इस्तेमाल है, जो इनोवेशन कोई शख्स उसमें करता है, वो है जो प्रॉफिट मार्जिन को मुतय्यन करता है या वो बिज़नेस कैसा रहेगा इस बात का तयन करता है। और एज एन इकोनॉमिस्ट यहाँ तक काफ़ी था ये बात कर देना कि जो लोग लैंड, लेबर, कैपिटल या मींस ऑफ प्रोडक्शन को डिफरेंट या नए तरीक़ों से इस्तेमाल करते हैं वो कामयाब होते हैं। शुम्पीटर ने इससे आगे एक और बात की, उसने कहा ये जो आइडिया है नए तरीके से मींस ऑफ प्रोडक्शन को इस्तेमाल करने का, इसको नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ पर भी अप्लाई किया जा सकता है, जैसे कि Social Entrepreneurship. Schumpeter ने खुद Social Entrepreneurship का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया।
ये 1960s में एक स्वीडिश इकोनॉमिस्ट बल्कि सोशियोलॉजिस्ट हैं जो कि सोशियोलॉजी ऑफ इकोनॉमिक्स के माहिर हैं, स्वेडबर्ग, उन्होंने शुम्पीटर के Entrepreneurship के आइडिया को Social Entrepreneurship के लिए इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि अगर मीन्स ऑफ प्रोडक्शन जो हैं वही हैं और उनका इनोवेटिव यूज़ बिजनेस में आपको फ़ायदा दिलाता है, तो कामों को करने के मुख्तलिफ़ तरीके जो हैं वो उन सोशल प्रॉब्लम्स को हल करने में काम आ सकते हैं, एक सोशल चेंज ला सकते हैं जिनको अभी तक गवर्नमेंट्स या प्राइवेट सेक्टर हल नहीं कर पाया। तो इट वाज स्वेडबर्ग बेसिकली जिन्होंने Social Entrepreneurship की टर्म जो है वो कॉइन की और सोशल, सोशल प्रॉब्लम्स और Entrepreneurship जो बिजनेस के रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनको एक जगह पर इकट्ठा किया। आपके मॉड्यूल का जो मटेरियल है उसमें मैंने वो डिटेल सारी जो है जिसमें स्वेडबर्ग शुम्पीटर के मॉडल को Social Entrepreneurship में कन्वर्ट करते हैं वो दी है, लेकिन इस कोर्स के लिए आपके लिए इतना काफ़ी है कि स्वेडबर्ग ने based on Schumpeter's definition Social Entrepreneurship को इस तरह से डिफ़ाइन किया कि जब आप किसी नई चीज़ को पुश करते हैं, कोई इनोवेशन लाते हैं और आप इतने मोटिवेटेड होते हैं कि आप उसको इम्प्लीमेंट करके कामयाब कर लेते हैं और सोशल प्रॉब्लम्स को हल करते हैं और माशरा एक नई बेहतर सूरत हाल में चलता है, तो उसको हम Social Entrepreneurship कहते हैं। टू सम अप, कहने का मतलब ये है, वही जो हमने वर्किंग डेफिनेशन की थी कि नए इनोवेटिव तरीके जो बिजनेस में इस्तेमाल होते हैं उनको सोशल प्रॉब्लम्स और सोशल कॉजेज़ के लिए इस्तेमाल करना जो है वो Social Entrepreneurship है और ये वो कॉन्सेप्ट है जो आज हम इस्तेमाल करते हैं।